नमस्कार, आप देख रहे हैं the news fifteen और मैं हूं अंजलि राय। लगातार हम sahara india के खिलाफ आवाज उठाने वाले चेहरों से बातचीत कर रहे हैं, चर्चा का दौर बना रहे हैं। आज इसी कड़ी में एक बार फिर से हमारे साथ जुड़े हैं मोहित कुमार जी, जो कि ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा के बिहार प्रदेश अध्यक्ष हैं, जिनसे हम चर्चा का दौर बनाएंगे। सर, लगातार सहारा के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, किस तरीके से आप लोगों की भूमिका सामने आ रही है और आपके द्वारा किए गए आंदोलन कितने सफल बताए जा रहे हैं?
निश्चित तौर पे निश्चित तौर पे जो हम लोगों को फीडबैक मिल रहा है सभी जगहों से, आज निश्चित तौर पे वो सफलता मिलती नहीं आ रही है, क्योंकि आज जिला के शासन प्रशासन तक हमारी सूचनाएं जा रही हैं, लगातार विधायकों को जानकारी प्राप्त हो जा रही है, एम एल सी को पता चल रहा है, सांसद महोदय को भी ज्ञान हो रहा ज्ञात हो रहा है कि उनके जिला में sahara india को लेकर के कितनी बड़ी समस्या है।
सर, लगातार आवाज उठा रहे हैं, तो क्या विपक्षी पार्टियां आप लोगों का साथ दे रही हैं?
नहीं, हमारे साथ अभी भी अभी भी मतलब कोई भी राजनीतिक पार्टी का सपोर्ट जो है सीधे तौर पे नहीं मिल रहा। राजनीतिक पार्टियां कोई भी खुल करके हमारा सहयोग नहीं कर पा रही है, लेकिन राजनीतिक पार्टियों को चाहे वो पक्ष में हो चाहे वो विपक्ष में हो, उनको जानकारी मिल रही है। इस तरह का जो है उनके जिला में उनके राज्य में माहौल बनता जा रहा है।
तो जानकारी मिलना काफी है या आपके सपोर्ट में खड़े उतरना काफी होगा? क्योंकि सत्ता में बैठी जो केंद्र सरकार है उसके खिलाफ कोई मौका जो है विपक्ष नहीं छोड़ती आवाज उठाने का, तो क्यों विपक्ष सहारा का मुद्दा नहीं उठा रही है?
कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आज जो भी सत्ता पक्ष में विपक्ष में खड़े हैं, वो ये मामला क्योंकि बहुत पहले से है, तो जो विपक्ष के नेता है वो कभी ये पक्ष में रहा करते थे, आज जो पक्ष में थे वो विपक्ष में है।
जी
इन वजह से जितना भी राजनीतिक सत्ता के लोग बैठे हुए हैं, शासन पे लोग बैठे हुए हैं, कहीं ना कहीं sahara india से उन्होंने बहुत जबरदस्त फंडिंग ली है अपने मतलब लेकर के अपने राज मतलब उसका जो कार्यशैली में रहा है, उनकी जो रही है उस पर वो फंडिंग का प्रयोग किए हैं। आज इसलिए जो है वो खुल के विरोध नहीं कर पा रहे हैं कोई भी राजनीतिक पार्टियां।
जी तो सर, क्या लगता है कि जिस तरीके से आवाज उठाए जा रहे हैं, आंदोलन किए जा रहे हैं, तो क्या आपकी आवाज जो है केंद्र सरकार तक पहुंच पाएगी? क्या sahara india के वो subrata roy जो सहारा श्री के नाम से जाने जाते हैं उन तक पहुंच पाएगी? और जो निवेशकों का पैसा है क्या उसका भुगतान हो पाएगा?
निश्चित तौर पे कड़ी दर कड़ी जो जुड़ती जा रही है, जहां हमारी आवाज सुनने वाला कोई नहीं था, आज बिहार की अगर मैं बात करूं तो आज पूरे बिहार स्तर पर जो है लोग जो है खुल के सामने आ रहे हैं, चाहे वो जमा करता हो चाहे कार्यकर्ता हो। बिहार में अभी नगर निगम को चुनाव को लेकर आचार संहिता लगा हुआ है, अक्टूबर महीने तक हमारा कोई भी कार्यक्रम सड़कों पे नहीं उतरेगा, तो निश्चित तौर पे नवंबर का माह से हम लोग का फिर से सड़कों पे जन आंदोलन के रूप में शुरू हो जाएगा।
जी।
आज लगातार बिहार के कई जिले में बैठकें हो रही है, मीटिंग सिटिंग हो रही है और हम लोग सरकार तक अपनी बात पहुंचाने के लिए जो है लगातार हम लोग जो है मीटिंग सिटिंग कर रहे हैं, लोगों को नियमित तौर से जानकारी दे रहे हैं कि अब हम लोगों को इनके विरुद्ध खड़ा होकर एक साथ संगठित होकर के लड़ाई लड़नी पड़ेगी, तभी जाकर के सरकार के तरफ से कुछ आश्वासन हमको दिखेगा और भुगतान की पहल दिखेगी।
तो sahara india में जो निवेशक हैं जिनका पैसा sahara india में फंसा हुआ है, तो क्या ये सारा पैसा एक बार में जमा हो गया था या sahara india ने कोई ऐसी नीति बनाई थी जिसके तहत ये थोड़ा थोड़ा करके पैसा जो निवेशक हैं वो पैसा जमा करते गए sahara india में? और हालांकि कहा जा रहा है कि आंदोलन जो है वो बरसों से किए जा रहे हैं, कई सालों से किए जा रहे हैं, तो क्या इतने सालों में आंदोलनों के बावजूद भी जो है निवेशक वो नहीं रुके, उन्होंने फिर भी अपना पैसा सहारा में जमा किया, आखिर क्यों?
sahara india जो है थोड़े थोड़े कर करके लोगों से पैसा निवेश लेते रही और जो लोग आंदोलन कर रहे थे, जो लोग कहीं ना कहीं कानूनी आ, मतलब शिकंजा कस रहे थे, उन गिने चुने लोगों को उन्होंने भुगतान शुरू में दे करके मामला को अपने तक सुलझाने का प्रयास किया। और बहुत सारे इसके कार्यकर्ता इस ढंग के रहे हैं sahara india में जो लगातार मैनेजमेंट का सफाई देते हुए वो आगे बढ़े। इनके लिए मैनेजमेंट ने उनको बाजाबता समय समय पे उनको जो है एक पैकेज दिया ताकि वो आ करके हम लोग कार्यकर्ता को मिल करके दिग्भ्रमित करने का काम करे। वो sahara india में बहुत सारे कार्यकर्ता ही हैं जो आज जो है बहुत सारे कार्यकर्ताओं को दिग्भ्रमित करने का काम कर रहे हैं। इस वजह से यह लड़ाई काफी मुश्किल से देर से शुरू हो पा रही है और इसमें भी अभी भी हमारे यहाँ हंड्रेड परसेंट संख्या नहीं है कार्यकर्ताओं, लेकिन हाँ जमाकर्ता खुल के आगे आ रहे हैं तो उनको लेकर के अब कार्यकर्ताओं को भी निकलना पड़ रहा है। जो लोग कंपनी के अंधभक्त बने हुए थे कार्यकर्ता, अब वो भी इस बात को समझ रहे हैं कि आज अगर हम जमाकर्ता के लिए आज हम आगे नहीं आएंगे तो निश्चित तौर पे हमारे ऊपर भी शिकंजा कसा जाएगा और कानूनी रूप से हमको भी जो है शिकंजा कस करके उस उस पर कार्रवाई की जाएगी। तो अब खुल के थोड़ा सहयोग मिल मिल रहा है।
सर, बिहार में आप प्रदेश का स्तर संभाल रहे हैं, तो कितने निवेशक वहां पर हैं जिनका पैसा sahara india में फंसा हुआ है? और साथ ही साथ आपने अपने प्रयासों से, आपके मोर्चे ने, आपके जो आपका जिला स्तर पर जिस तरीके से कार्य किया जा रहा है, आपके द्वारा आंदोलन किए जा रहे हैं, उससे कितना पैसा जो है निवेशकों को उनका भुगतान हो पाया है पैसों का?
जहां तक भुगतान की बात है वहां तक अभी जो है हर संभव प्रयास किया जा रहा है। कहीं कुछ लोगों को भुगतान के लेकर के जो है जिस तरह का आश्वासन मिला है डी सी महोदय से, जिलाधिकारी से हम लोगों को निश्चित रूप से कड़ियां जुड़ती हुई नजर आ रही हैं, भुगतान का रास्ता खुलता हुआ नजर आ रहा है। बिहार की बात करूं तो बिहार की कुल आबादी चौदह करोड़ की लगभग है, जिसमें जमाकर्ता की बात करूं तो लगभग दो करोड़ निवेशक हैं और कार्यकर्ता लगभग कार्यकर्ता ढाई से तीन लाख लोग हैं जो इस कार्यकर्ता मतलब बिहार में हैं, सहारा के कार्यकर्ता है।
जी
तो इतने बड़े पैमाने पर जो है बिहार में कुल अड़तीस जिला है और हर जिले में लगभग जो है हर जिले में लगभग जो है बीस से पच्चीस हजार की संख्या में हमारे डिपॉजिटर हैं, जिनकी हर अभी मैं बता दूं बिहार का तीन जिलों में जो कार्यक्रम हुआ उनमें लगभग जो है तीन सौ चार सौ करोड़ का मामला खुल के सामने आया।
जी
मतलब किसी भी जिले में ऐसा नहीं हो कि तीन सौ चार सौ करोड़ का मामला ना हो। पूरा बिहार का आकलन लिया जाए तो लगभग जो प्रिंसिपल अमाउंट निकल के आ रहा है वो बीस से बाईस हजार करोड़ का, और आज उसका मैच्योरिटी अवधि लगभग बयालीस से चौवालीस हजार करोड़ की बात आ रही है, बयालीस से चौवालीस हजार करोड़ की बात आ रही है। तो उसको लेकर के उसको लेकर के तैयारियां की जा रही है, प्लेटफॉर्म तैयार किया जा रहा है।
जी
हम लोग लगातार मूवमेंट बना रहे हैं। बिहार के अड़तीसों जिलों में हम लोगों ने ये कार्रवाई को करने का सुनिश्चित किया है। नवंबर पूरा मेरा जो है इस तरह से मिशन में हर जिले को लेकर के हम लोग सड़कों पर निकल निकल करके वहाँ के जिला मजिस्ट्रेट को ज्ञापन देंगे, वहाँ के विधायक, एम एल सी, सांसद को हम लोग ज्ञापन दे, देते हुए हम लोग मांग करेंगे कि सहारा में जितने भी जमा करता है उनका पैसा जल्द से जल्द भुगतान को लेकर के एक रास्ता मिले। डी सी जहाँ जहाँ हम हमारी लड़ाई हुई है उस जिला के डी सी महोदय से हम हम लोगों को ये आश्वासन मिला है कि आपके जिले का जो भी समस्या है राज्य सरकार तक रिपोर्ट बना के उसको पेश की जाएगी और प्रशासनिक कार्रवाई जो है आपके जिले में जो भी होता है वो की जाएगी। तो हम लोग प्रशासनिक कार्रवाई को आधार बनाते हुए अभी बहुत सारे ऐसे हमारे जमाकर्ता है कि लगातार वो लगे हुए हैं। आज भी मेरे कुछ जमाकर्ता वो एस पी ऑफिस में गए हैं एफ आई आर को लेकर के, और निश्चित तौर पे हमको लग रहा है एक से दो दिनों में जिले में एफ आई आर भी हो जाएगी।
जी सर, लगातार आंदोलन किए जा रहे हैं sahara india के खिलाफ, तो कितना समर्थन निवेशकों द्वारा और कार्यकर्ताओं द्वारा आपके आंदोलन को मिल रहा है?
निवेशकों के द्वारा हमारा हमको जो है लगभग हंड्रेड परसेंट का समर्थन मिल रहा है लगातार। कार्यकर्ता अभी जो है लगभग पचास से साठ परसेंट जागरूक हो गए हैं, पचास से साठ परसेंट जागरूक होकर के हमारा साथ दे रहे हैं। अब थोड़े बहुत कार्यकर्ता है वो भी जो है आने वाले दिनों में जो है हमारे वो साथ नजर आएंगे।
जी, आगे की क्या रणनीति होने वाली है आपके आंदोलन की, आपके मोर्चे की?
आगे की रणनीति यही है कि अड़तीसों जिला में हम लोग सड़क पे ज्ञापन मतलब प्रोटेस्ट को निकालते हुए हम लोग डी सी को ज्ञापन देंगे और अड़तीस जिला का कार्यक्रम करने के बाद हम लोग गांधी मैदान में एक दिन हम लोग जो है वो लाखों लाख की संख्या में वो उस प्रोटेस्ट को करेंगे, जिससे कि राज्य सरकार को बैठ करके समझ करके इसको जो है उसको रास्ता निकालने पे वो वो उसको वो विवश हो जाए। जब जब वो देखेंगे कि इतने बड़े जमाकर्ताओं ने इस तरह का मतलब पूरे पटना गांधी मैदान में एक आंदोलन का रूप ले ले लिया है, और जब भी सभा जब भी बिहार राज्य सदन में जब बात उठेगी तो पहले से ही विधायक सांसद को जानकारी रहेगी, क्योंकि हम लोग जिस जिस जिले में प्रोटेस्ट कर रहे हैं प्रत्येक जिले में विधायक को, सांसद को, एम एल सी को हम लोग सूचना देते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो विधायक सांसद जो भी होगा उनको पहले से ही ज्ञात हो जाएगा। जब हम लोग पटना पहुंचेंगे तो राज्य सरकार पे पूरा दबाव रहेगा कि अगर वो हमारी भुगतान नहीं कराती है तो निश्चित तौर पे दो हज़ार चौबीस में उनके लिए जो है आ, उनका जो समय होगा, उनको जो वो जो कुर्सी के लिए सोच रहे हैं वो उनकी खतरे में पड़ जाएगी।
सर, आप बात करें कि आंदोलन के जरिए सरकार पर दबाव बनाएंगे, तो क्या दिल्ली में हुआ वो तीन दिवसीय जो आंदोलन था, तो क्या उससे दबाव बन पाया? क्या आपकी समस्या का हल निकल पाया? क्या निवेशकों का पैसों का भुगतान हो पाया?
दिल्ली में आंदोलन, दिल्ली का जो आंदोलन रहा हमारा, वो संख्या बल से कहीं ना कहीं हमारी जो लड़ाई होनी चाहिए उस वहां तक नहीं पहुंच पाई। लेकिन हाँ, दिल्ली का आंदोलन देश में ये प्रतिबिंब बन के जरूर उभर के आया कि लोग अब निकलने लगे हैं, Sahara के विरुद्ध लोग आवाज उठाने लगे। इसीलिए इस कार्यक्रम को हर स्टेट में जिला वाइज करने का हम लोगों ने निर्णय लिया कि अपने अपने जिले से उतर के हम लोग फिर जा करके जो है राज्य में बड़ा आंदोलन करेंगे, स्टेट का बड़ा आंदोलन होगा और फिर जो है आगे चल करके ये लड़ाई जो है वहां तक जब हम लोग पहुंचेंगे गांधी मैदान में तो वहां पे जो लड़ाई होगी हमारी, वो लड़ाई आर या पार की लड़ाई होगी।
यानी कि माना जा सकता है कि जो पटना में आपका आंदोलन होने वाला है वो देशव्यापी आंदोलन होने वाला है। दिल्ली से जो, जो दिल्ली के जंतर मंतर पर आपने आंदोलन किया उससे बड़ा आंदोलन आप पटना में करने जा रहे हैं।
हाँ जी जी निश्चित, यहाँ देश भर के सारे लोग यहाँ पे एकत्र होकर के सभी कार्यकर्ता सभी जमाकर्ता मिल करके पटना में हम लोग आगाज उठाएंगे इसको। इसको लेकर के जब तक हम लोग नहीं आएंगे, जब तक सरकार इस बात को स्वीकार करते हुए जमाकर्ताओं का भुगतान को लेकर के सुनिश्चित कार्रवाई नहीं कर देती, तब तक हम लोग आंदोलन से नहीं उठेंगे।
जी तो क्या उम्मीद कर रहे हैं कि जो निवेशकों का पैसा है क्या उसका भुगतान subrata roy सहारा श्री जिन्हें कहा जाता है, क्या ये भुगतान करवा पाएंगे?
निश्चित तौर पे अब इस तरह की बातें आती हैं तो निश्चित तौर पे ये लगता है कि जन आंदोलन के बिना तो अब आ, संभव नहीं दिख रहा।
जी
इसलिए हम लोग देश भर के वासियों से अपील कर रहे हैं कि जन आंदोलन का समर्थन करें, साथ दें, तभी आपका पैसा जो है आगे चल के ये निकल पाएगा। क्योंकि ये ये जो है पूरा जो है जो षड्यंत्र रचा हुआ है, सरकार भी इसमें शामिल है, सहारा सुब्रत राय भी शामिल है, कानून व्यवस्थाएं भी उसके साथ है। अब इतने बड़े लड़ाई में जब तक जन आंदोलन का सहयोग और साथ नहीं मिलेगा तो निश्चित तौर पे ये बिल्कुल नहीं कहा जा सकता है कि उनकी भुगतान हो जाएगी, क्योंकि अब ये जो आशा दिख रही है ये सिर्फ और सिर्फ आंदोलन का नतीजा ही होगा कि भुगतान हो पाएगा।
यानी कि जो संघर्ष न्याय मोर्चा पूरा मोर्चा है, मोर्चे के कार्यकर्ता हैं और मोर्चे के जितने भी सदस्य हैं, तो क्या आंदोलन पर ही डिपेंडेंट होकर sahara india के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, लड़ाई लड़ रहे हैं? क्योंकि कानूनी कार्रवाई क्या आपकी तरफ से की जा रही है?
कानूनी कार्रवाई भी की जा रही है।
जी
कानूनी कार्रवाई करते हुए हम लोग एकजुटता होकर संगठन होकर के सरकार को ये बात रखने जा रहे हैं, क्योंकि सरकार जो है कानून की परिभाषा बड़े बड़ा लेट से समझ रही है, लेकिन जन आंदोलन जैसे ही वो देखते कि इनका स्वरूप बड़ा हो जाएगा तो आने वाला दो हज़ार चौबीस जो है कहीं ना कहीं मेरे लिए खतरा का साबित हो सकता है, क्योंकि बिहार के जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हैं वो कहीं ना कहीं अपना प्रधानमंत्री को, को चेहरा मतलब रखने के लिए वो हर स्टेट में भी वो दौरा कर रहे हैं।
जी
वो अपने आप को पी एम बनाने के लिए हर राज्य में जो है लोगों से समर्थन मांग रहे हैं।
जी
कहीं अगर बिहार राज्य में उसके ही राज्य में लगभग दो करोड़ लोगों का पैसा डिपॉजिट है और टू इंटू फाइव कर दीजिए तो दस करोड़ लोग बिहार का आज ग्रसित है। अगर वो ये चीज दिख जाएगा तो सरकार को ये सोचने पर मजबूर हो जाएगा कि बिहार सरकार को जो है हर हाल में जो गरीब जनता को अगर वो पैसा नहीं देगी तो दो हज़ार चौबीस का नतीजा उसके लिए बेहतर साबित नहीं हो पाएगा। तो निश्चित तौर पे दो हज़ार चौबीस को हम लोग केंद्र बिंदु बना करके ही काम कर रहे हैं और ये लड़ाई जिस जिस तरह से हम लोगों को सहयोग मिलता आ रहा है, हमको लग रहा है कि गांधी मैदान हम लोग का नतीजा में नतीजा निकल के सामने आ रहा
यानी कि जो मोर्चे की उम्मीदें हैं वो केंद्र सरकार से ना होकर बिहार सरकार, जे डी यू सरकार से होने जा रही हैं या हो रही हैं?
है। नहीं, हमारी मांगे राज्य से लेकर केंद्र केंद्र सरकार तक जा रही है, क्योंकि ये पूरा देश का मामला है।
जी
लेकिन अगर हम लोग अगर किसी राज्य को लेकर के स्वरूप बड़ा नहीं करेंगे तो हमारी आवाज केंद्र तक जाएगी कैसे?
जी
जब मामला का निपटान होगा तो ये पूरा देश का मामला का निपटान होगा। लेकिन हम लोग चूंकि एक सेंटर खोज रहे हैं, जिस सेंटर पे आके पूरा देशवासी एक साथ उस लड़ाई में साथ दे दे तो रास्ता निकल जाए। अगर राज्य, क्योंकि रास्ता तो निकलना है केंद्र से होके ही, क्योंकि मामला अटका हुआ हुआ भी है वहीं पे, केंद्र के केंद्र में ही मा, मामला अटका हुआ है, क्योंकि केंद्र के जो मंत्री हैं, सहकारिता विभाग के जो मंत्री हैं वो अमित शाह है, हमारे होम मिनिस्टर है। तो लड़ाई तो वहां पे जाके ही जीत होगी। लेकिन ये जो हम लोग रास्ता तैयार कर रहे हैं, एक राज्य को लेकर के बड़ा स्वरूप तैयार कर रहे हैं ताकि पूरा देश भर का समर्थन मिल सके और हम लोगों को न्याय मिल सके।
जी बहुत बहुत शुक्रिया सर the news fifteen के साथ जुड़ने के लिए। ऐसी तमाम चर्चाएं लेकर आप सभी के सामने मैं अंजलि राठौर आती रहूंगी। बने रहिएगा the news fifteen के साथ। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब पेज को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।